आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप प्ले स्टोर से कोई भी ऐप यानी कि एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हैं और आपको आ रही है कुछ इस तरह की प्रॉब्लम, यहाँ पर आपको शो होता है वेटिंग फॉर वाईफाई, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आप सबसे पहले इसे कैंसिल कर दीजिए और यहाँ पर अगर आपने प्ले स्टोर को ओपन नहीं किया है तो सबसे पहले जब आप प्ले स्टोर को ओपन करेंगे तो आपको राइट साइड में अपनी जीमेल आईडी का फ़ोटो मिल जाएगा जो भी आपने यहाँ पर सेट किया होगा। तो यहाँ पर वो फ़ोटो आपको इस गोल से आइकन में मिल जाएगा, आप इस फ़ोटो पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने आपकी ईमेल आईडी आ जाएगी और नीचे कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। एक ऑप्शन आएगा सेटिंग्स का नीचे की तरफ, तो आप सेटिंग्स पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क प्रेफरेंसेस का, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस, यहाँ पर आपको ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए ओवर एनी नेटवर्क। यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है, यानी कि जो ये सर्कल है इस पर आप क्लिक करिए। नीचे डन का ऑप्शन आएगा, डन पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर आपको ओवर एनी नेटवर्क को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप बैक आ जाइए। यहाँ पर मैं आपको अब दिखा देता हूँ कि ये जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ये एप्लीकेशन अब इंस्टॉल होने लग जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।